सपने देखने से मैं कहीं नहीं पहुंचूँगा, तो रियलिटी को ही एक्सेप्ट करते हैं और उसी से ही अपने आप को सेटिस्फाई कर लेते हैं। कुछ लोग आपको ऐसी चीजें सिखाते हैं, ये लोग आपको सिखाते हैं कि अपने दिमाग को बिल्कुल खाली कर दीजिए, क्योंकि खुश रहने का सिर्फ यही एक तरीका है। ओ बाय द वे, मैंने इस चीज से कभी एग्री नहीं किया है। मैं अपने जीवन में इस चीज को कभी भी नहीं मानता हूं। क्या आप अपने पास्ट को बदल सकते हैं? नहीं बदल सकते ना। और आज का क्या? क्या आप अपने आज को बदल सकते हैं? वो भी नहीं बदल सकता। सही कह रहा हूं ना मैं? आपके पास सिर्फ एक ही तरीका है। वो रास्ता क्या है? वो रास्ता ये है कि हमें अपने फ्यूचर की तरफ आगे बढ़ना होगा। इस वक्त फ्यूचर हमारी तरफ आगे बढ़ रहा है, है ना? हाँ, पर ये आने वाला फ्यूचर, ये कैसा फ्यूचर होना चाहिए जो हम चाहते हैं हमारी तरफ आए? उसके लिए पहले हमें फ्यूचर की तरफ जाना होगा और एक खूबसूरत फ्यूचर बनाना होगा। हमारा फ्यूचर कैसा होना चाहिए हम उसके बारे में सोचते जरूर हैं, पर हमारे आइडियाज को हम खुद ही क्रश कर देते हैं। नहीं नहीं, मैं अच्छी सी गाड़ी कैसे चला सकता हूँ? नहीं नहीं, मैं 230 स्क्वायर मीटर अपार्टमेंट में किस तरह से रह सकता हूँ? इस तरह से हम अपने आइडियाज को खुद ही खत्म कर देते हैं। पर एक सक्सेसफुल इंसान किस तरह का होता है? वो कहता है कि हाँ, मैं एक अच्छी जिंदगी जी सकता हूँ, मैं दूसरों की मदद भी कर सकता हूँ, हाँ मैं महीने के 30 लाख, 50 लाख या 70 लाख रुपए कमा सकता हूँ। जो इस तरह से सोचते हैं, इस तरह से विश्वास करते हैं, वो कुछ भी कर सकते हैं। आइडिया बहुत छोटा सा है, पर जो इंसान उसको बड़ा करता रहता है, ये एकेडमिक एबिलिटी या दूसरी किसी एबिलिटी के फर्क के बारे में नहीं है। सोचने की शक्ति, फर्क होता है लोगों की सोच में। आपको अपने थिंकिंग मसल्स को बनाने की जरूरत है। सबसे पहले पॉसिबिलिटीज छोटे-छोटे हिस्से में आपके दिमाग में आती है। आपको अपने थिंकिंग मसल्स को बनाने की जरूरत है ताकि आप अपने आइडियाज को मजबूत कर सके। बात यहाँ क्वांटिटी की नहीं है, यहाँ बात है डेस्परेशन की, कॉन्फिडेंस की और अपने विजन को साफ-साफ देखने की। आप सब लोग जब तक अपने दिमाग में ये साफ-साफ देख सकते हैं कि आप लोग किस तरह से सक्सेसफुल होंगे, जब आप अपने दिमाग में इस चीज को साफ-साफ देख सकेंगे, तब आपकी बॉडी बदल जाएगी, आपका चेहरा बदल जाएगा और आप बदल जाएंगे एक सक्सेसफुल इंसान में। मतलब हम जो हमारे दिमाग में सोचते हैं उस हिसाब से हमारी बॉडी भी बदलने लगती है। दिमाग की सोच से बॉडी बदलती है। तो चाहे ये हुआ ना हो, पर हमारी बॉडी ठीक उसी तरह बदल जाती है जैसे कि ये सच में हुआ हो।
ये होती है पावर ऑफ थिंकिंग। आप किस तरह के इंसान के रूप में जीना चाहते हैं उस बारे में लिखिए। इसे अपने लाइफ सिनेरियो पेपर पर लिखिए और इसकी एक मूवी बनाइए। जब आप अपना लाइफ सिनेरियो लिखेंगे तब आप सोचिए कि क्या मैं सच में एक ऐसा इंसान बन सकता हूं जो महीने के 50 लाख रुपए कमा सकता है। उम्मीद तो करता हूं, पर अगर ऐसा नहीं हुआ तो? और इस वजह से ये सब लिखना आपके लिए बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। लोग हैं ऐसे जो सारी रात जागते रहते हैं पर वो एक सेंटेंस भी नहीं लिख पाते हैं। वो सारी रात सोचते रहते हैं पर अपनी लाइफ सिनेरियो पर लिख नहीं पाते। पर आप सब लोगों को अपना पेन उठाना है, हिम्मत दिखानी है और इस चीज को लिखना है। अगर आपको पसंद ना आए तो इस सोच को डेस्परेटली पकड़ कर रखिए ताकि आप अपनी सोच बदल सकें। सिर्फ क्योंकि आप इस बारे में सोच नहीं सकते या ये लिखना आपके लिए इतना ज्यादा मुश्किल है, ये जरूरी नहीं है कि आप इस सवाल से ही पीछा छुड़ा ले। चाहे ये ना हो सके, चाहे इसके होने के चांस सिर्फ वन परसेंट हो, चाहे इसके होने के चांसेस दस परसेंट से भी कम हो, आप इसे पकड़ कर रखेंगे और इसे पूरा करने की कोशिश करेंगे। हाई प्रोबेबिलिटी पे Success नहीं मिलती, चाहे इसकी पॉसिबिलिटी कम हो, पर इस तक पहुंचना ही एक Success होगा। इसीलिए ये आपके दिमाग में आया है, तो इसे लिख लीजिए और अपने आप को इस तरह के प्रॉमिसेस करते रहिए। किसी प्रॉमिस को पूरा करने का एक बहुत अच्छा तरीका यह है कि आप अपने आसपास के लोगों को प्रेजेंटेशन दें, अपने परिवार को आप प्रेजेंटेशन दें। हाँ, इस बात के चांसेस बहुत हैं कि लोग आपको कहेंगे कि आप पागल हैं। हाँ, पर जिन्होंने अपनी लाइफ में कभी ये नहीं सुना है कि वो क्रेजी हैं, उन्होंने कभी पैशनेटली अपनी जिंदगी ही नहीं जी। पैशनेट होने के लिए क्रेजी होना पड़ता है। जो लोग पैशन के साथ जीते हैं वो जरूर सुनते हैं कि वो क्रेजी हैं, कि वो पागल हैं, पर लोग इस बात को सुनने से डरते हैं कि वो लोग असल में क्रेजी हैं। आप सबके अंदर हिम्मत होनी चाहिए कि आप सुन सके कि आप लोग क्रेजी हैं। तो हिम्मत दिखाइए और अपने परिवार को प्रेजेंटेशन दिखाइए, अपने आसपास के लोगों को प्रेजेंटेशन दीजिए। जब आप प्रेजेंटेशन करेंगे ना, तब आपका नजरिया जो है, आपका नजरिया पूरी तरह बदलने लगेगा। हर बार जब आप बात कर रहे हैं तब तब आपका विजन मजबूत होता जा रहा है। इस बारे में बात करने से आपको डर लगता है। देखिए, करेज होने का मतलब ये तो बिल्कुल नहीं होता कि आपको कभी डर ही ना लगे। अपने डर का सामना करना ही करेज होता है। उस डर से बाहर आने के लिए आपको ये करेज चाहिए और ये डिक्लेयर करने के लिए कि आप सक्सेसफुल होंगे, करेज तो चाहिए।
इससे फर्क नहीं पड़ता है कि आप गरीब पैदा हुए हैं या अमीर, या हम किस तरह से पैदा हुए हैं। हम किस तरह से जिंदगी जीना चाहते हैं, वो जो सोच है वो हमारी जिंदगी को डिटरमाइन करती है। तो इसीलिए अपने फ्यूचर को बनाना बहुत आसान भी है और बहुत सस्ता भी है। तो जैसा चाहिए वैसा अपना फ्यूचर बनाइए, पर ध्यान रखिएगा इसको बहुत अच्छे से बनाइएगा ताकि ये वो फ्यूचर हो जो आपके इंटेंशंस को जोड़े रखे। ये फ्यूचर आपकी इच्छाओं से भरा होना चाहिए। हम अकेले नहीं हैं। अगर आप हार मान लेंगे तो ये आप तक ही सीमित नहीं रहेगा। अगर मैं अपनी मुश्किलों की वजह से हार मान जाता हूं तो मेरी वाइफ, मेरे हस्बैंड, मेरे माँ-बाप, मेरे बच्चे, उन सबको मेरे साथ हार मानना पड़ेगा। इसीलिए हमको बार-बार उठना है, क्योंकि अगर मैं सक्सेसफुल हो गया तो मेरी वाइफ, मेरे हस्बैंड, मेरे माँ-बाप, मेरे बच्चे, वो सब मेरे साथ सक्सेसफुल हो जाएंगे। क्योंकि हमारे दिल में ऐसे लोग हैं जिन्हें हम प्यार करते हैं, इसीलिए डर लगने के बावजूद भी हमें हिम्मत दिखानी पड़ेगी। Success हिम्मत वालों के लिए है। आइए मिलकर निडर बनते हैं और हम सब हिम्मत के साथ सक्सेसफुल बनते हैं। Thank you.